वोई बच्चाओ मुझे एक मिनिट यार ये आवास कहा से आ रही है अबे वो आदमी तो उस लेटी का बैक चिन रहा है नाई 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 शिंचान वो तो भाग रहा है हमें उसे किसी भी हालत में पकड़ना होगा मेरी बात सुन जल्दी से उसके पीछे चल अबी तो यार इस साइडी भागाता कहा गायब हो गया फ्रेंकलिन भया जल्दी जल्दी भागो उसे पकड़ ले ना पता नहीं यार कहा गायब हो गया है एक मिनिट वो वहाँ पर कौन खड़ा है कैप्टन लगता है कैप्टन ने इसे पकड़ लिया होगा आओ आओ Franklin, मुझे तुम्हारा ही इंतजार था मेरा इंतजार मैं कुछ समझा नहीं, कुछ काम है क्या मुझसे तुम एकदम सही समझ रहे हो, मुझे कुछ दिनों के लिए बाहर जाना है मैं चाहता हूँ मेरे बाद तुम इस शेहर को समझा लो यहां के कैप्टन अमेरिका बनो, तुमारा दिमाग ठेकाने पर है मैं ये सब क्यों करूँगा, इस चोर को पकड़ने में मैंने तुमारी मदद की है अब तुमें भी मेरी मदद करनी होगी, चिंता मत करो, मैं तुमें अपना सूट दूँगा अच्छा ठीक है भाई, पता नहीं गाईस ये कौन सा सूट देगा एक मिनिट, अब इस सूट को कितने दिन से नहीं धोया है और तुमें देने के लिए यही सूट मिला था चिंता मत करो, तुम इससे भी अच्छे सूट ले सकते हो, कैप्टन ओनलाइन शॉप से अच्छा ठीक है, चलो मैं चलता हूँ, शिंचें चॉप तुम दोनों यही पर रुको जैसे के फ्री में हो जाती है अबै यार, ये सब लोग ऐसे भाग क्यों रहे अरे क्या हुआ, कोई जवाब भी नहीं दे रहा है, ये लोग तो बहुत ज़ादा डरे हुए लग रहे जली से जाके देखते है गाइस ओ भाई साब, यहाँ से तो गूलिया चलाने की आवाज आ रही है पका कुछ तो गडबड है, थोड़ा सा और नजदिक चलता हूँ ओ भाई साब, यहाँ तो मिलिटरी वालों की गाड़िया, पूलिस की गाड़िया कोई डाकू अकू आए क्या एक काम करता हूँ, इनसे जाके पूसता हूँ सर क्या आप मुझे बता सकते के यहाँ पर क्या हो रहा है अब मैं तुम्हें क्या बताओ, बहुत सारे कैदी जेल तोड़कर भाग चुके है हमने उनका पीछा किया, उन्हें पकड़ने की कोशिश की अगर हम जादा कुछ करेंगे तो वो लोगों को भी मारेंगे सर का ने उन परी नाम भी रखा है भीड़ू लोग मेरी बात सुनो, अपन बहुत मुश्किल से जेल से भाग के आए लाए माई नहीं चाता है यह लोग अपने को वापस से पकड़े इनको तो सबक सिकाना इच पड़ेंगा तुम एक दमसा ही बोल रहे हो रुको अभी बताता है इनको जब तक एक दो गाड़ियों में ब्लास्ट नहीं होगा ये लोग मानेंगे नहीं, अब पता चलेगा इने अब डरेंगे सारे के सारे ओफिसर आप यही पर रुको मैं जाके उन्हें देखता हूँ ये लोग तो बहुत खतरनाक है और वो भी एक दो नहीं है, पूरा का पूरा ग्रूप है वहाँ पर, मुझे चुप चुप कर जाना होगा यहाँ पर बहुत तेज़ गोलिया चल रही हो बाई साब, गाईस यार उस गाड़ी के पीछे चुपने जा रहा था यहाँ से शूट करता हो इसको, और यह गया चलो एक तो गया, गाईस अब मुझे थोड़ा सा और आगे जाना होगा चलो यहाँ से रास्ता साफ लग रहा है, फटा फट भागता हो आगे हो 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 भाई, वो गाड़ी भी फुट गई अब यहाँ से चुपके देखो जरा, तो टाइम आ चुका है एक्षन का एक दो तो आफस में लड़ रहा है, जल्दे जल्दे इनने निप्टाता हो यही हमारे पास मौका है और यह गया अब दूसरा, अब गाईस बाकी के यहाँ पर होंगे ओहो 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 भाई, कोई नहीं बचने वाला यहाँ पर, तुम सब के सब क्रिमिनल हो चलो गाईस, मुझे लगता है मैंने सब को मार दिया है, पर एक मिनिट, इनका लीडर तो गायब है कहा जा सकता है, ओ भाईसाँ वो तो भाग रहा है, ओ मेरी नजरों से बच कैसे गया एक तो मेरी सारी गोलिया भी खतम हो गई है, वरना दूर से शूट कर देता ओ, नहीं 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 वो तो अपनी गारी में बैच के भाग रहा है, ऐसा नहीं हो सकता मुझे उसका पीछा करना होगा वरना वो बहुत जादा दूर निकल जाएगा एक काम करता हूँ ये वाली गाड़ी लेके जाता हूँ मुझे माफ कर देना पर मुझे इसकी जरूरत है ओ भाई साब बहुत बुरा हुआ यार उसके साथ ओ बाई साब ये तो यही पर टकरा गया ये हमारे लिए बहुत अच्छा मौका है इससे पहले के बाहर निकल के भागे जल्दी से मैं ही बाहर निकलता हूँ और उसको घसीट के लिए आता हूँ चल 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 बाहर निकल वरना यही पर ठोक दूँगा हाँ नहीं तो अब बताते गाईस इसको ये ले क्या गया है और क्या टकराया है यार गाईस मज़ा आ गया हमसे पंगा लेने चला था एक मिनिट हमारे बैंक में एक लाग डॉलर आ गया है गाईस क्या बात है लगता है गवर्मेंट ने जो इनाम रखाता ना वो हमें मिला है तो इसी बात पर जल्ली से जा के अपना सूट चेंज करता है यार यही तो चाहिए था हमें तो जल्ली से मार्केट खुलते और देखते के एक लाग डॉलर में कौन सा सूट है और ये बाई ये वाला सूट उससे कूल है एक मिनिट यार फोन वाइबरेट हुआ किसी का तो मेसेज है लोसेंटोस में होने वाला है एक रैम चैलेंज जिस पे इनाम है पूरे पांच लाग डॉलर और वो रखा गया है मेस बैंक पर जो भी इसमें पाटिसिपेट करना चाते है उनके लिए नीचे एक बाईक रखी है जिसे वो वहाँ पर पहुँच सकते है आँ गाईस मुझे नहीं पता हूँ किस बाईक की बात कर रहा है पर मुझे वहाँ पर पहुँच रहा है मुझे वो पांच लाग डॉलर चाहिए चलो चलो गाड़ी को भगाओ यार वो इनाम और कोई नहीं जीतना चीए उस पर मेरा हक है चलो मेस बैंक के पास तो पहुँच गया अब वो बाईक ढूंडनी है ये रही गाईस उसने एकदम सही कहा था ये तो उडने वाली बाईक है न इससे हम लोग आसानी से पहुच जाएंगे मेस बैंक पर जल्दी से बैटके से चालो करता हूँ भाई यार ये तो तोड़ी स्पीड भी है गोल गोल करके उपर जाऊंगा चलो गाईस मैं यहाँ पर पहुच चुका हूँ नीचे एक monster truck है मुझे लगता है इस monster truck से ही करना है ये रैम इसका organizer कौन है वो रही दीदी होनी तो यही चीए इसे ही पुच्टाओ दीदी क्या करना है यहाँ पर जल्दी जल्दी बताना है मेरे पास time नहीं है rules वगेरा सब एक बार में बता दो इसमें जादा कुछ नहीं है rules काफी simple है तुम्हें इस रैम को cross करना है क्योंकि ये रैम बहुत जादा मुश्किल है तो जो भी इसे cross करेगा उसे 5 लाग डॉलर मिलेगा ओके तो guys हमें बस इसे cross करना है ओ दीदी ने सही कहा था ये थोड़ा मुश्किल लग रहा है क्योंकि monster truck पहले से इतना ज़्यादा बढ़ा है नहीं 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 नीचे की तरफ नहीं यहां से आरावाराम से जाएंगे guys हमें कहीं पर attack ना नहीं बस इचिस का ध्यान रखना है एक ही रास्ता चूस करते है देखो guys जब तक मैं यह ramp कर रहा हूँ न प्लीज यार वीडियो को like कर दो आप लोग आजकर like नहीं करते और जो लोग नए है और वीडियो देख रहे है अगर आपको अच्छी लगे तो please channel को subscribe करो यार क्योंकि इन सब में बहुत मेहनच जाती है चलो चलो सबको टकर मारते हुए जाएंगे guys यहाँ पर हमने strike होनी चीए और यह बचा है last वाला अबे यार यह सब क्या रखा हुआ है बीच में इतने बड़े बड़े पत्तर हमारी गाड़ी अटक जाएगी यार guys अब यहाँ से सीधा नीचे अबे यार नई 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 सीधी हो जा सीधी हो जा हाँ चलो बच गए अब यहाँ से है आड़ा तेड़ा रास्ता जिसमें भी blade चल रही है चलो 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 यह वाला आकरी platform है फिर हम लोग यहाँ से निकल जाएंगे भाई साहब इतनी सारी footballs कोई नी कोई नी कोई नी यार इनके वज़े से कुछ दिखाई नहीं दिया मैं यहाँ पर टकरा गया हूँ गाईस हमने आदे से जादा तो मुझे लग रहा है कि क्रॉस करी दिया है बस ऐसे ही करते रहना है हमें तो पकाई यह मैं कर दूँगा ओ ओ ओ ओ ओ इतने सारे bowling balls इनके वज़े से गाईस मेरा balance बिखड़ रहा है क्योंके बीच में बहुत चोटे चोटे खड़े आ रहे है और यह tire काफी जादा जम्प करते है थोड़ा थोड़ा इंतजार करके जाना पड़ेगा क्योंके इन में gap बीच बीच में होता है चला अब तोड़ के निकलेंगे गाईस अब यहाँ पर gap ढूंते ढूंते दाए बाए दाए बाए करते करते और यह मैं आ गया चुका हो गाईस क्या बात है यार मेरी driving पहले से बहुत ज़ादा सुधर गई है अब यार एक तो इन पत्थरों से मुझे इतनी नफरात है ना बीच बीच में रैंप में कौन पत्थर डालता है यार और वो भी इतने बड़े बड़े यहाँ से मुझे दिखाई दे रहा है जंगल वंगल उगाली है क्या यहाँ पर बहुत यह जीब से चीज़ है यार चला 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 इन कंटेनर के उपर से होके गाईस हमें जाना है जंगल की तरफ इसको जंगल तो नहीं मीनी जंगल बोल सकते हैं यह पेड़ हमारे बहुत ज़ादा बीच में आ रहे देखने से काफी आसान लगता है चलो गाईस अब यह फाइनल स्टेज है इसको क्रॉस कर लिया तो समझे हम लोग जीद गए नई नई फिसलना नहीं आ रहा हमारा हम से दोनों साइट ब्लेड है चलो गाईस मुझे लग रहा है मैं कर लूँगा धीरे धीरे आगे बढ़ना है और यह मैंने कर ही दिखाए आखिरकार और गाईस यसी के साथ हमें मिलते हैं पूरे पांच लाग डॉलर क्या करूंगा मैं इतने पैसो का हाँ मुझे पता है मैं क्या करूंगा मैं मार्केट खोलूंगा और देखूंगा कि पांच लाग डॉलर में कौनसा सूट है और गाईस यह रहा बाई एक ब्लाक कैप्टन अमेरिका यह तो हाइडरा वाला सूट है ना जो भी एक गाईस काफी गजब का लग रहा है अब चलते है यहाँ से सीधा नीच गलट डिसीजन तो नहीं है जली से पैरशुट खोल भाई मेरी आवासी अटक गई थी चलो अब यहाँ से लेंड करना किसी गाड़ी के पास ही करता हूँ कोई बात नहीं इस गाड़ी को लेके जाता हूँ यहाँ से क्योंकि हमें और भी रास्ते रूमने पैसे कमाने के और चल के तो मैं जाऊंगा नहीं एक मिनिट यार यह किसका कॉल आ रहा है जली से उठाता हूँ टोनी इसको क्या हो गया भी हाँ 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 फ्रेंकलीन मेरी बात सुनो आहाँ हाँ सुन रहा हूँ पर तुम रो क्यू रहे हो तुम मैं जल्दी से यहाँ पर आ जाओ मैं बहुत जादा दुखी हूँ आरे यार रो मत मैं आ रहा हू आ रहा हू गाइस यार टोनी को क्या हो गया इतने टाइम बाद उसको रोते हूँ देख रहा हूँ मैं फटा फट से जाता है उसके पास कहें कुछ गडबर तो नहीं हो गई मुझे भर ушा इनी हो रहा है टोनी कैसे रो सकता है पर फोन पे तो आवज वय से आ रही थी इक काम करता हो गया जल्दी जल्दी अंदर जाता हू गया टोनी कहा गया कहा है एक मिनिट येरा मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है अरे यार टोनी प्लीज उट जार रो मत यार मुझे बहुत अजीब सा लग रहा है मुझे बता क्या हुआ है अल्ट्रोन ने मेरा सूट चुरा लिया है और उसकी चिप डी अक्टिवेट कर दी है जिससे मैं उसे अपने पास भी नहीं बुला सकता क्या बात कर रहा है तो अभी तुमें वो सूट मेरे ले ले के आना होगा या फिर अगर तुम उसकी चिप एक्टिवेट कर दोगे तो वो अपने अपी मेरे पास आ जाएगा प्लीज मेरे इतनी सी हल्प कर दो अचा अचा ठीक है मुझे बस उसकी लोकेशन भेज़ दे ना गाइस या सूट की लोकेशन तो होगी नहीं टोनी के पास क्यूंकि उसकी चिपी डी एक्टिवेट है पर अल्ट्रॉन की लोकेशन तो टोनी निकाल सकता है क्यूंकि उसको यहीं बनाया है यह थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है क्योंकि एल्ट्रॉन अपने चिपके कोड बार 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 बदलते रहता है तो फाइनली टोनी ने लोकेशन निकाली दी और अभी मैं वहाँ पर पहुंची रहूँ वह लोकेशन यहीं कई पर होनी चीए गाइस यहीं ज जता हूँ घर किया रहा है गाइज एसा लग रहा है कोई लिस्ट चेक कर रहा है उसका ध्यान है नहीं फटा-फट से जाकर इसको टफली मारता है यह ले चलो गाइस गया मुझे लगता अभे वापस से उठ रहा है तेरी तो गाइस यार अब इसको फिनिशर देता हू तेर के पचास हजार भी चलो ये अपने लिए बहुत अच्छी बात है बस तब तक अल्ट्रॉन ना आ जाए उसके ये मिनी रोबोट सारे तब तक तो खत्रा जादा नहीं है पर वो बहुत खतरनाक है जल्दी जल्दी करके सब को निपटा देते है बस तीन चार और बचे है पसे कैसे उट रहे है और आप ये खा और ये भी गया गाइस मुझे लग रहा है कि सब लोग निपट चुके और इन सब को मार के हमें मिले पांच लाग डॉलर क्या बात है यार आप जल्दी से जाके सूट को ढूंगते है वो इस घर के अंदर ही रखा हुआ होना चीए वै इसे के चलने के आवाज आ रही है आपको दर्वाजा खुला दर्वाजा खुला अब यार कितने रोबोट जमा करके रखे इसने बस ये मुझे देखना ले वरना गडबड हो जाएगी अब अपनी बार ये है जल्दी से जाते सूट के पास कहा गया सूट कहा गया ये रहा आखिरकार मैंने से ढूनी लिया तूनी ने कहा था कि इसकी चिप एक्टिवेट करनी है तो जल्दी से करते है और कहा गई ये होगी शायद चलो गाइस प्रोसेश चालू हो गया है दस बीस तीस ये तुम क्या कर रहे हो एक मिनित ये कैसी आवस्ती अब यार अल्ट्रोन कह करना नहीं चाहता तुम मेरे घर से चोरी करके ऐसे नहीं बच सकते तुमें क्या लगता है मैं इतना बेवकुफ हूँ अब बेवकुफ तो नहीं हो पर ये लो गाईस यार बातु बातों के बीच में मौका मिल गया तेरी तो समझते है क्या है खुद को अल्ट्रोन होगा अ वैसे 100% हो गया गाईस टूनी का सूट अपने को बचाने आया है वो भी आटोमेटिक क्योंके टूनी तो उसके अंदर है नहीं ऐसे लगे रहे है हम दोनों मिलके से हरा देंगे वैसे तो मेरी जरुद भी नहीं पड़ेगा तो नहीं नहीं पड़ेगा भारी मैं उसके वाट ना लग जाए यार कैसे भी करके उसको हरा सॉरी अरे यार मैं उसको मानने जा रहा था तुम बीच में आ गए मुझे लग रहा है इस की वाट तो लगी चुकी है विचारा घायल हो गया बहुत बड़ी बड़ी धंकी दे रहा था पर अगर यार टोनी का सूट नहीं ह भाग कर ही जाना होगा यार यहां तो डर के मारे सारी गाड़िये गायब हो गई है चलो यार जैसे तैसे करके इसके घर पर तो पहुंचा टोनी कहा पर है यह देख मैं क्या आया हूँ तेरा सूट अब तो खुश हो ना तुमने बहुत अच्छा काम किया फ्रेंक्लिन मैं तुम्हें इसका ही नाम दूंगा यह लो पूरे पांच लाग डॉलर अरे यार इसकी जरुवत नहीं थी अच्छा ठीक है तो वापस दे दो आरे नहीं नहीं अब गिफ्ट थोड़ी वापस करते है अच्छी बात नहीं होती चलो मैं चलता हूँ खली उपर के मन से दे रहा यह गाड़ी के आवास का से यार यह वो भी इतनी स्पीड में अबे नई कौन है यार यह बेवपूफ कैप्टन अमेरिका को ठोक के चला गया कितनी रफ चलाता है यह लोग खाली रोड देखानी के बूम बूम अभी जाके बताता उसको अबे यार यहा तो बीड जमा होग ठोक के चले आए अरी मुझे माफ कर देना मैं थोड़ा गाई में था फिर इन लोगों ने मुझे रोक लिया और गाड़ी के आसपास भीड जमा हो गई क्या करूँ मेरी गाड़ी इतनी धासू है आँ वैसे गाड़ी तो धासू है काफी अच्छी दिख रही है चलो मैं ध्यान बातों में है और वो गाड़ी लेके निकल गया वहा कितनी अच्छी बात है मैं काम करता हूँ यहाँ पर एक बाइक पड़ी है गाईस यही लेके जाता हूँ जादा दूर नहीं गया बीभी आउस से मुझे दिख रहा है थोड़ा थोड़ा वो गाड़ी दिखने मे गाईस यहार उसने गाड़ी स्लो तो की है एक मिनिट कंस्ट्रक्शन साइट पर क्यों गया है यह अच्छा हाँ मैं भूल कैसे सकता हूँ उसने नई प्रॉपर्टी लिए मुझे लग रहा है कि इसका घर है इसी बिलिडिंग के अंदर बनने वाला है गाड़ी से निकल के गांने जा और यहारा है पर ऐसे कैसे पने अब कि आद रहा है चलो गाईस पटा चले हमारे पीछे आई। चुप चाप मौका मिला है तो कल्टी मार लो जाते सिदा साइमन के शॉप पर और जाके इस गाड़ी को बेच देते यार हटो हटो मेरे रास्ते से बाद मैं मत बोलना ठोक दिया गाइस गडबड हो चुकी है लगता है स्पाइडर मैं ने उपर से अपने को देख लिया होगा स्पाइडर मैं मेरी बात सुन बाद में दे दूँगा तेरे पैसे पर अभी मुझे इस गाड़ी की जरूरत है इससे पहले उस गाड़ी को कुछ करे मैं यहां से निकलता हूँ ओ यह तो आ गया सही टाइम पर मैं गाड़ी से निकला वरना गाड़ी को नुकसान पहुचा देता ही है स्पाइडर मैन मेरी बात सुन यार मेरी मजबूरी है थोड़ा समझ फ्रेंक्लिन तुम चोर हो यह तो मुझे पता था और तुम दोस्तों के यहां पर ही चोरी करोगी यह मुझे नहीं पता था आज मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं सबक सिखाऊंगा अरे यार ऐसा मत कर तेरी तो यह ले और यह खाफाइट कबसे बोल रहा हो यार मजबूरी है मजबूरी है यह तो सुनने को तियार ही नहीं है बहुत जादा गुस्सा है मैंने तुमसे कहा था वो मेरी सबसे अच्छी गाड़ी है तुम उसी को चुरा रहे हो आरे यार थोड़ा समझना मजबूर ये बोल रहा हूं तो ऐसे नहीं मानेगा गाइस ये इसको बेहोश करना पड़ेगा हो क्या ट्रक ठोके गई थी फिर भी बच गया अब ये ले अब यार इसको कुछ हो क्यों नहीं रहा इतनी जोर जोर से मार रहा हूं मैं मुझे इस सबसे कुछ नहीं होने वाला गाइस मुझे लग रहा है ये सही बोल रहा है ऐसा इसको लगता है चौप छड़ा है कुने में स्पाइडर मैन थोड़ी तर यही पर निन ले लो तुम्हें आराम की वेसे भी जरूरत है अब बार ही है अपने गाड़ी के पास जाने की इससे पहले कि स्पाइडर मैन वापस से जाग जाए पटापट से बैटते हैं अंदर और निकलते हैं यहां से गाड़ी को फूल देचनी है यह स्पाइडर मैन की कार है और वो भी एकदम लेटेस्स मॉडल देख तो सही कितनी ज्यादा कूल लग रही है मुझे बता इसका कितना देगा आ मैं तुम्हें इसका दूंगा पांच मिलियन डॉलर बहुत अच्छे डिल है अब इसमें उपर नीचा मत करना बन है पर गाईज अब बस एक आखरी वाला सूट बचा है कैसे भी करके उसको भी अपग्रेट कर लू ना एक मिनिट यह क्या हुआ उजाला था अचानक से अंधिरा कैसे हो गया पका या कुछ तो गड़वड है गाईज हमें जाके चेक करना चीए आखिर में हुआ क्या है सार मुझे इन सबको जल्दी से जल्दी खतम करना होगा यह ले और यह लो चलो इनको भी मारने के पैसे मिल रहे है वो भी अच्छे कासे मैं तो लेजर भी छोड़ सकता हो यार कितनी कूल चीज है यह सूट सची में बहुत जादा कमाल का है यार अभी बताता इनको तुमारी तो मैं सबको एक साथ गाइस तो यह वापस से खड़े हो जाते है यार आओ घुमर घुमर घुमते हैं मुझे कोई और रास्ता अपना ना होगा जिसे यह अपना अप मरते रहे क्यूंकि ऐसे तो यह लोग मुझे भी हाइडरा का सोल्जर बना देंगे यहां से निकलना जाएंगे पर इससे कोई बात नहीं बनने वाली जब तक मैं हाइडरा के लीडर को नहीं मार देता यह सब बंध होने से रहा मुझे जाके उसे डुनना होगा एक मिनिट हमारे पास एक लोकेशन आईए गाइस ओ यह तो हाइडरा की लोकेशन है जल्दी जल्दी एक काम करत तो मुसीबत और भी बढ़ गई है गाइस यार लोकेशन तो यही पर आके खतम होती है कहा गया हाइडरा एक मिनिट वो तो रेट सकल है वैसे तो हाइडरा भी वही है ना मुझे अच्छे से याद नहीं गाइस जो भी है ना करवा यही रहे तुम तो बाहर गए हुए थे अब कैसे आ गए मैं दूसरा कैप्टन अमेरिका हूँ पर ताकत पर उतना ही हूँ तो हलके में मत ले ना जब मैं उससे नहीं डरा तो तुम से क्या डरूंगा मामूल इंसान तुम्हे मामूल इंसान का अभी बताता हू तुझे गाइज यार वो हाइट्रा के सोलजर को मार के हमें 10 मिलियन डॉलर मिले थे अब उनका इस्तमाल करके यही पर सूट को अपगरेट करता हूँ देखता हूँ कौन सा सूट है और यह बाई काफी अलग सा है मुझे कोई फरक नहीं पड़ता यहाँ पर आओ यह लो आरे यार मैं सूट आने की खुशी में था तुम्हारी तुम्हें का हम मैं तुम से डरता नहीं हो तुम कुछ भी कर लू अब को यहां पर आयो अरे तु यह पर आओ और यह ले अफोग्या और यह पंच पढ़ायत्माल करना यह ले फिर कर लिएक को नहीं अ ने इसको फ्रॉस्टेट हो गया मुझे नहीं लग रहा वैसे भी यो उठेगा गाईस यार इसका तो गेम बज गया चलो फाइनली से हरा दिया और क्या बात है मौसम भी ठीक हो गया ये होती है ना बात तो गाईस यार मैंने अपना काम कर दिया बाप की बारी है मेरा सूट भी चला गया यार मैं फिर से फ्रेंक्लीन बन गया जोलो मैं जाता हूँ घर पे आप लोग जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर देना नहीं होते चानल को सस्क्राइब कर देना उसे के साथ हमें फॉलो कर लेना इस्टाग्राम और फेस्बुक पर मैं मिलूंगा आपसे अपने अगली वीडियो में जय हिंद